हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel VIK EDU TEC LEARNING में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को इन्वायरमेंटल साइंस का project report किस तरह से तैयार करते हैं उसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में देने जा रहा हूं। तो प्लीज़ इस वीडियो के साथ बने रहें जिससे आपको अपने project report को बनाने में कोई दिक्कत ना आए। फ्रेंड्स, इससे पहले वीडियो में मैंने आप सभी को project report की बाइंडिंग कौन सी करवानी होती है उसकी पूरी जानकारी उस वीडियो में दी थी। अगर उस वीडियो को आपने नहीं देखा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक डाल दिया, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, आपको हम पूरा का पूरा प्रोजेक्ट जो है यहाँ पे दिखाते हैं कि आपको कौन से जो है पेपर्स लगाने होते हैं और कौन-कौन से प्रोसेस से आपको गुजरना होता है और आपको ये पूरा प्रोजेक्ट बनाना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको पूरा प्रोजेक्ट दिखाते हैं। फ्रेंड्स, आपके सामने ही हमने हार्ड बाइंडिंग करवाई हुई है, इस तरह से आपको हार्ड बाइंडिंग करवा लेनी होगी। फ्रेंड्स, आपके सामने हमने पूरा मेंशन कर दिया है, जो भी आपका प्रोजेक्ट का टाइटल होगा, जो भी सबमिट कर रहा होगा उसका नेम मेंशन किया होगा। नेक्स्ट हमारे पास अपने सुपरवाइजर का नेम, लास्ट में आपको यहाँ पे कोऑर्डिनेटर जिसको आपको सबमिट करना होगा। तो नेक्स्ट फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये हमने हार्ड बाइंडिंग करवाई है, तो इस तरह से आपको भी अपनी बाइंडिंग करवा लेनी है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने ये जितने भी पेपर्स लगाए हैं बॉन्ड पेपर्स लगाए हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे पास फर्स्ट पेज है, जो हमने बाहर कवर पेज लगाया था वही यहाँ पे हमने फर्स्ट पेज यहाँ पे मेंशन किया गया है। इस तरह से आपको भी फर्स्ट पेज जो है मेंशन करना होगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे देख सकते हैं टेबल ऑफ कंटेंट यहाँ पे दिया गया है। जो भी हमारे पास टेबल ऑफ कंटेंट यहाँ पे जो हमने यहाँ पे मेंशन किया वो यहाँ सारा का सारा यहाँ पे हमने पूरा का पूरा डाल दिया। 56 पेजेस हैं, बाइंडिंग है वो आप देख सकते हैं कितनी मोटी बाइंडिंग यहाँ पे की गई है। इस तरह से आपको भी जो है, अ, बॉन्ड पेपर लगवाने हैं और आपकी जो बाइंडिंग है वो अच्छी होनी चाहिए और आपकी जो है, अ, जो बुक है वो मोटी दिखाई देनी चाहिए कि आपके काफ़ी पेजेस यहाँ पे लगाए गए हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हमने यहाँ पे टेबल ऑफ कंटेंट आप देख लें, यहाँ पे copy of the project proposal जो भी सिनॉप्सिस होगा वो आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। नेक्स्ट हमारे पास है अप्रूवल प्रोजेक्ट प्रपोजल परफॉर्मा, जो अप्रूवल मिला है उसका परफॉर्मा यहाँ पे लगा लेना है। नेक्स्ट हमारे पास है सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिनलिटी, ये आपको हम नेक्स्ट स्टेप बाय स्टेप दिखाते जाएंगे, तो हमें अगर ये सारा पढ़ते रहे तो बहुत टाइम लग जाएगा, इसलिए फ्रेंड्स हम सीधा नेक्स्ट चलते हैं। आप देख सकते हैं फर्स्ट पेज हमने इस तरह से बनाया है, copy of the project proposal जो हमारे पास सिनॉप्सिस यहाँ लिखा गया। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे आपको दिखा दें, ये हमारे पास है प्रोजेक्ट प्रपोजल है, ये हमारे पास फर्स्ट पेज उसका लगाया था जो हमने प्रोजेक्ट प्रपोजल बनाया था। इस तरह से आपको भी यहाँ पे मेंशन करना है। नेक्स्ट हमारे पास जब हमने, अ, सिनॉप्सिस बनाया था उसका प्रोजेक्ट प्रपोजल का जो हमारे पास टेबल ऑफ कंटेंट था वो यहाँ पे हमने मेंशन कर दिया है। इस तरह से आपको पूरा का पूरा जो भी सिनॉप्सिस का आपको पेजेस आए होंगे वो आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। अदरवाइज आपके पास सिर्फ वन पेज आया है अप्रूवल का तो आप वही लगा लेंगे और आप अपना प्रोजेक्ट लगा के सबमिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे केस में जो है यहाँ पे पूरा का पूरा सिनॉप्सिस वापस आया था और हमने यहाँ पूरा का जो सिनॉप्सिस है यहाँ पे लगा लिया है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने ये देख सकते हैं हमारे पास जो proforma for the approval of project proposal के लिए यहाँ मेंशन किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे कोऑर्डिनेटर के सिग्नेचर हैं और यहाँ पे जो प्रोजेक्ट प्रपोजल जिन्होंने यहाँ पे अप्रूव किया गया है, जो एचओडी होंगे उनका भी यहाँ पे, अ, स्टैंप और सिग्नेचर यहाँ पे दिया गया है। तो इस तरह से आपका भी जो है यहाँ पे अप्रूवल होना चाहिए, तभी आप जो अपना प्रोजेक्ट बना सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है यहाँ पे सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिनलिटी है, हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया और यहाँ पे सुपरवाइजर के सिग्नेचर होना जरूरी है। नेक्स्ट हमारे पास है सिग्नेचर ऑफ द स्टूडेंट, यहाँ पे सिग्नेचर ऑफ द स्टूडेंट के भी होने चाहिए। फ्रेंड्स, आपको ये बता दें कि जब आप प्रोजेक्ट प्रपोजल दे रहे हैं तो यहाँ पे जो सुपरवाइजर हैं उसके सिग्नेचर हैं, ये सिग्नेचर जो है प्रोजेक्ट ओरिजिनलिटी सर्टिफिकेट होगा, उस पर भी आपका सेम सिग्नेचर और सेम स्टैंप होनी चाहिए। ये हमारे पास है बायोडाटा फॉर्मेट फॉर द जो भी हमारे प्रोजेक्ट गाइड हैं यानी सुपरवाइजर हैं उनका हमने बायोडाटा डाला था, तो ये हमने सिनॉप्सिस में ही डाला था, वो हमने पूरा का पूरा सिनॉप्सिस यहाँ पे अटैच कर दिया। तो उनके सिग्नेचर हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इस तरह से जो है फर्स्ट जो हमारा टाइटल था ये हमने मैंशन किया था, ये हमारे पास टाइटल आ चुका है। इस तरह से आपको टाइटल देना है, नीचे सबमिटेड बाय जो भी आपका नेम होगा, रोल नंबर होगा, मोबाइल नंबर होगा, आपको यहाँ पे ज़रूर मेंशन करना है। तो यहाँ पे नेक्स्ट हमारे पास एब्स्ट्रैक्ट दिया गया है, आपको मैं जल्दी जल्दी पेजेस जो है यहाँ बता देता हूँ। नेक्स्ट हमारे पास इंट्रोडक्शन है, ये इंट्रोडक्शन हमारे पास तीन चार पेजेस की थी जो हमने सिनॉप्सिस बनाया था। ये रिव्यू लिटरेचर है, आप भी इस तरह से रिव्यू लिटरेचर बना लेंगे। इस तरह से हमने रिव्यू लिटरेचर। नेक्स्ट हमारे पास ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्टडी, ये आपको मेंशन करना होता है सिनॉप्सिस में। नेक्स्ट हमारे प्रॉब्लम स्टेटमेंट, ये भी हमने यहाँ पे मैंशन किया। नेक्स्ट रिसर्च मैथोलॉजी, कौन सी मैथोलॉजी आप यहाँ पे रिसर्च के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो आपको। नेक्स्ट कंक्लूजन एंड रिकमेंडेशन, ये हमारा पूरा का पूरा जो है सिनॉप्सिस का ही यहाँ दिया गया। और next limitation of the study, कुछ लिमिटेशंस आई होंगी जो आपको करते समय वो आपको मेंशन करना है। नेक्स्ट आउटलाइन ऑफ द जो चैप्टर हेडिंग जो भी आपने किया है वो यहाँ पे पूरा का पूरा हेडिंग दे दी है हमने। नेक्स्ट रेफरेंसेज आपको दे देने हैं, जितने भी आपने बुक से जो डाटा लिया है या कोई आपने साइट से डाटा लिया है वो आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स आपको बता दें कि हमने यहाँ तक हमारा सिनॉप्सिस ही था जो पहले था वो हमने यहाँ मेंशन कर दिया। नेक्स्ट यहाँ से हमारा प्रोजेक्ट शुरू है तो यहाँ प्रोजेक्ट मेंशन किया गया है। तो इस तरह से हमने प्रोजेक्ट बनाया। तो नेक्स्ट हमारे पास है ये प्रोजेक्ट का टाइटल है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने एरो लगा दिया है और यहाँ पे हमारे पास टाइटल है और नेक्स्ट हमारे पास सबमिटेड कौन कर रहा है यहाँ पे मेंशन किया गया और उसके जो नेम जो भी है बायोडाटा आपको पूरा का पूरा मेंशन करना है विद फ़ोन नंबर आपके साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओरिजिनल सर्टिफिकेट, यहाँ पे जो भी सिग्नेचर होंगे सुपरवाइजर के और स्टूडेंट के वो आपको यहाँ पे मेंशन करने हैं। इस तरह से डेट और हमारे प्लेसेस भी आपको यहाँ पे डाल लेनी है। नेक्स्ट हमारे पे एक्नॉलेजमेंट, जो भी आपका एक्नॉलेजमेंट होगा इस तरह से आप अपना एक्नॉलेजमेंट बना सकते हैं। हमने इस तरह का एक्नॉलेजमेंट बनाया है। नेक्स्ट फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे पास जो प्रोजेक्ट का पूरा का पूरा जो हमारे पास टेबल ऑफ कंटेंट है वो यहाँ मेंशन किया गया। इस तरह से आपको भी मेंशन करना है फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना प्रोजेक्ट जो है वो तैयार करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके पास फर्स्ट टाइटल पेज जो हमने यहाँ मेंशन कर दिया है। उसके बाद हमारे पास एब्स्ट्रैक्ट आ चुका है और हमने थोड़ा डिफरेंट एब्स्ट्रैक्ट लिया पहले से और यहाँ पे इंट्रोडक्शन आ चुकी है। उस तरह से आपको ये पूरी की पूरी इंट्रोडक्शन देनी है। अब ये आपको काफ़ी इंट्रोडक्शन देनी है। हमने सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जब भी इंट्रोडक्शन देंगे आपको स्टडी एरिया ज़रूर लेना है, किस एरिया के मैं स्टडी कर रही हो या पूरा का पूरा प्रोसेस कर रहे हो वो आपको यहाँ पे मेंशन करना ही है। तो ध्यान रखें इस बात का, अदरवाइज जो आपका जो प्रोजेक्ट है वो जो है सबमिट नहीं हो पाएगा, यानी अप्रूव नहीं हो पाएगा और उसको जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उससे पहले ही आपका जो सिनॉप्सिस है उसी को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, अदरवाइज अगर आप, आप जो है स्टडी एरिया नहीं डालते। तो हमने स्टडी एरिया डाल लिया है फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे पास कुछ एरियाज थे हमने मेंशन किए और एरियाज के जो है हमारे लोकेशन के फोटोज़ हमने लगा लिए।
Next objective of the study ये हमने यहाँ मेंशन किया है। नेक्स्ट हमारे पास प्रॉब्लम स्टेटमेंट आ गई, डीलिमिटेशन ऑफ द स्टडी यहाँ मेंशन किया है। ये चैप्टर वन था। इसके बाद हमारा चैप्टर जो है टू स्टार्ट हो गया, जिसमें रिसर्च मेथोडोलॉजी हमने रखी है। ये हमने सीक्वेंस वाइज रखनी है, जो भी आपके पास टेबल ऑफ कंटेंट होगा उसके हिसाब से भी आपको रखनी है और आपको नंबर जरूर दे देना है। यहाँ पे फोर्टीन पेजेस का जो ये सीरियल नंबर चल रहा है अभी, इस तरह से आपको जो है यहाँ पे ज़रूर मेंशन करना है। नेक्स्ट हमारे पास रिसर्च मेथोडोलॉजी इस तरह से हमने यहाँ पे मेंशन किया। आप भी इस तरह से जो है अपने अकॉर्डिंग से जो है आप मेंशन कर सकते हैं। आप इसे कॉपी ना करें, अगर सेम होगा तो वो रिजेक्ट कर देंगे। तो इस तरह से आप सिर्फ एक हिंट के लिए आप यहाँ पे इस प्रोजेक्ट को देख सकते हैं। यहाँ पे मैं थर्ड जो चैप्टर लिया है एनालिसिस एंड द इंटरप्रिटेशन जो ले लिया हमने, यहाँ पे एनालाइज किया जो भी हमारा डाटा था वहाँ पे एनालाइज कैसे किया हमने, हमारा इतना ही था क्योंकि एनालाइजेशन प्रोसेस ही हमारा इस, इस प्रोजेक्ट में बड़ा कम था, तो जो भी हमने डिमांड थी वो हमने यहाँ पे डाल दी है। नेक्स्ट हमारे पास रिजल्ट एंड डिस्कशन, जो भी रिजल्ट हुआ उसके बारे में यहाँ पे हमने दे दिया। ये हमारा सारा का सारा रिजल्ट है, आप इतना देख सकते हैं। इस तरह से हमारे पास जो रिजल्ट का सारा प्रोसेस आया है। और ये जब भी हमारे पास पुरानी बुक्स से या कोई भी हम साइट से ले रहे हैं तो हमने वहाँ से ये डाटा थोड़ा उठाया और जो नेक्स्ट थोड़े रिसर्च करने के बाद उसको अपग्रेड किया गया है और यहाँ पर हमने सारा मैंशन कर दिया है। इस तरह से हमने ये डाटा जो है हमने न्यू डाटा बना लिया है और पुराने डाटे को देख के उस तरह से आपको यहाँ पे मेंशन करना है। और ये आपको साइट पे जाना, जाना होगा, जब जो भी आप साइट आपने चूज़ की है उस एरिया में जाके जो भी आपका प्रोजेक्ट है उसके रिलेटेड आपको जो है वहाँ पे स्टडी करनी होगी। उसके बाद जो है आप जो है अपने सुपरवाइज़र के साथ मिलकर पूरा का पूरा प्रोजेक्ट जो है तैयार कर सकते हो। नेक्स्ट हमारे पास फिफ्थ में आप देख सकते हैं चैप्टर में हमने मेंशन किया है कंक्लूजन एंड रिकमेंडेशन। इस तरह से हमारे पास कंक्लूजन और रिकमेंडेशन आ चुका है, आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा हम दिखा रहे हैं। इस तरह से हमारे पास रिकमेंडेशन आ चुकी हैं और आपके पास फ्यूचर स्टडी में क्या करना चाहिए, कैसा होना चाहिए, आपके सामने यहाँ पे मेंशन किया है। नेक्स्ट हमारा फर्दर इन्हेंसमेंट, आप इसको और किस तरह से बढ़ा सकते हैं ये भी आपके सामने यहाँ पे मेंशन किया है हमने। आप देख सकते हैं यहाँ पे समरी आ चुकी है। नेक्स्ट हमारे पास समरी के बाद बिब्लियोग्राफी आई हुई है, जिसको हम रेफरेंसेस से बोलेंगे। यहाँ हमारे पास पूरे के पूरे जो है बिब्लियोग्राफी हमने यहाँ पे डाल दी है। उसके बाद क्वेश्चनरीज आके चुके हैं और क्वेश्चनरीज जो भी आप प्रोजेक्ट जब बना रहे होंगे तब आप क्वेश्चन पूछेंगे उस स्टडी एरियाज में जाकर और उसके मुताबिक आपको यहाँ पे क्वेश्चन सारे डालने हैं। ये आप जो है देख सकते हैं इस तरह से हमने क्वेश्चन पूछे हैं और कम, कम से कम भी आपके थर्टी क्वेश्चन मिनिमम होने चाहिए। तो ध्यान रखें कि फ्रेंड्स ये सारे के सारे बॉन्ड पेजेस लगाए हैं, नॉर्मल पेजेस नहीं है, इसलिए हमारे पास जो है काफ़ी जो है इसकी आवाज़ आ रही है और मोटा पेजेस आपको दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आपको जो पेजेस लगाने हैं, मेरे जो है थर्टी फाइव क्वेश्चंस हैं इस क्वेश्चनरीज में। और नेक्स्ट हमारे पास है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको दिखा दें ये लगाना ज़रूरी है। यहाँ पे एनॉक्चर थ्री है, ये मेंशन करना ज़रूरी है। यहाँ पे जो है सिग्नेचर ऑफ द सुपरवाइज़र के यहाँ पे सिग्नेचर करवाने हैं और जो लास्ट में जो हमारे पास डिप्टी रजिस्ट्रार या असिस्टेंट रजिस्ट्रार है वो सिग्नेचर करेंगे। तो यहाँ पे आपके पास इस एनॉक्चर फोर में आपको ये मेंशन करना है। ये हमारे पास पूरा का पूरा देख सकते हैं, हंड्रेड मार्क्स का आपके पास यहाँ मेंशन किया गया है। आप देख सकते हैं कि इंट्रोडक्शन आपके दस मार्क्स के हैं, रिव्यू लिटरेचर आपका टेन मार्क्स का है, जो हमारे पास मैथोलॉजी आपके पास टेन मार्क्स की है और रिजल्ट एंड डिस्कशन जो है थर्टी मार्क्स के हैं। उसके बाद कंक्लूजन जो आपके पास टेन मार्क्स का है और वाइवा जो है थर्टी मार्क्स हैं, यानी सेवेंटी मार्क्स के ऊपर वाले क्वेश्चन है और थर्टी जो है वाइवा वाइज के मार्क्स हैं। फ्रेंड्स ये पूरा का पूरा जो है हमारे पास इस तरह से आपको ये फिफ्थ एनॉक्चर है आपको मिल जाएगा। अगर आपको ये एनॉक्चर नहीं मिल रहे मुझे कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपको जो है मेल पे आपको ये सारे के सारे एनॉक्चर जो है प्रोवाइड कर दूंगा। फ्रेंड्स, इस तरह से आपको ये पूरी की पूरी बुकलेट बनानी है। आप देख सकते हैं ये कितनी मोटी हमारे पास यहाँ पे बुकलेट है। इस तरह से आप जब ये पूरी बुकलेट बना लेंगे तो आपके जो है मार्क्स अच्छे आने वाले हैं। और चीज़ बता दूँ फ्रेंड्स, जो भी आपकी फिगर्स होगी, जैसे मान लो कि हमारे पास फिगर है, तो फ्रेंड्स आपको फिगर का नंबर ज़रूर देना है। जैसे हमारे पास फाइव है, यहाँ सिक्स है, यहाँ सेवन है और यहाँ पे एट, इस तरह से नाइन। फिगर का नंबर जो भी आप कंटेंट डालेंगे उसका नंबर आपको ज़रूर देना है। जैसे मान लो कि मैंने टेबल बनाया है तो टेबल का नंबर वन है, नेक्स्ट टेबल हमारे पास जो होगा वो टू होगा। इस तरह से आपको जो सीक्वेंस वाइज जो है सभी के सभी देने हैं और बीच में जब डालोगे देख सकते हैं टू है। इस तरह से आपको सभी टेबल्स और सभी फिगर्स का जो नंबर है वो मेंशन करना है, तो तभी आपका जो प्रोजेक्ट जो है एक्सेप्ट हो पाएगा। तो फ्रेंड्स, ये पूरी जानकारी थी कि आपको project report किस तरह से तैयार करनी है। मैंने वन बाय वन सभी पेजेस को आपको बताया कि इस तरह से आपको जो ये प्रोजेक्ट तैयार करना है। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है मुझे जो है कमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही था। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Bye bye, take care.